एक शांत रात को Baby Sheru, एक प्यारा एनिमेटेड युवा शेर, बड़े भावनात्मक आंखों और फूले हुए मैन के साथ बाहर खड़ा था, जो चमकते तारों की ओर देख रहा था। नीली लंबी आस्तीन की शर्ट और सफेद shorts पहने उसने अपने हाथ खेल खेल में पीठ के पीछे रखे हुए थे। चारों ओर की अचानक एक शानदार रोशनी ने आकाश को रोशन कर दिया और Baby Sheru की आंखें आश्चर्य से चौड़ी हो गईं। वाह, वो क्या है? उसने उत्सुकता से चमकदार वस्तु की ओर इशारा करते हुए कहा। तभी उसके सबसे अच्छे दोस्त बेबी चित्तू, जो बड़े हरे आंखों और धब्बेदार कोट के साथ एक रोशनी के स्रोत की खोज करने के लिए Baby Sheru और बेबी चित्तू ने चमकदार निशान का पीछा करने का फैसला किया। वे चांदनी रास्ते पर दौड़ते हुए जंगल के बीचों बीच पहुंच गए। उनके दिल रोमांच से भरे हुए थे। पत्तों की सरसराहट और दूर की जानवरों की आवाजें उनके साथ। जब वे एक खुले मैदान में पहुंचे तो उन्होंने एक चिकनी, चमकदार अंतरिक्ष यान को धीरे धीरे जमीन पर उतरते देखा। दरवाजा एक हल्की आवाज के साथ खुला और वहां एक दोस्ताना दिखने वाला एलियन दिखाई दिया, जिसकी त्वचा रंग बिरंगी थी और आंखें बड़ी गोल थीं। नमस्ते छोटे Baby Sheru और बेबी चित्तू ने रोमांच और जिज्ञासा से भरी नजरों से एक दूसरे को देखा। क्या हम आपके साथ जा सकते हैं? Baby Sheru ने उत्सुकता से पूछा। जाट की आंखों में चमक आई और उसने सिर हिलाते हुए कहा, बिल्कुल, आओ चढ़ो। बिना एक पल गंवाए दोनों दोस्त अंतरिक्ष यान में अंतरिक्ष यान के अंदर दीवारों पर बटन और स्क्रीन लगे हुए थे जो रंगों के भव्य चकाचौंध में चमक रहे थे। बेबी चित्तू, जो जिज्ञासा से भरा था, एक चमकीले हरे बटन को दबाने से खुद को रोक नहीं सका। अचानक अंतरिक्ष यान उड़ान भरने लगा और वे ऊंचाई पर पहुंच गए। जब उन्होंने कुछ ही क्षणों में वे ग्रह जोग पर उतरे जो रंग और चमत्कार से भरा हुआ था। पेड़ बैंगनी रंग में चमकते थे और घास उज्जवल नीले रंग में चमकती थी। यह जगह अद्भुत है, Baby Sheru ने कहा। उसकी आंखें खुशी से जगमगा उठी। रंग बिरंगी विदेशी जीवों से भरी यह अद्भुत दुनिया उन्हें हैरान कर रही थी और वे विश्वास नहीं कर पा रहे थे कि वे एक और दुनिया में हैं। जार्क ने उन्हें विभिन्न दोस्ताना एलियन प्राणियों से मिलवाया जो एक दूसरे से अधिक रंग बिरंगे और खेल खेल में थे। वहां नरम जीव थे जो जेली बीन की तरह उछलते थे और ऐसे एलियन थे जो हंसने पर रंग बदलते थे। बेबी चित्तू ने उत्सुकता से एक विदेशी टैग के खेल में शामिल हो गया, जबकि Baby Sheru ने एक दोस्ताना उछालने वाले जीव के साथ तैरना सीखा। जैसे जैसे सूरज अस्त होने लगा, जोग पर सुनहरे रंग की छटा बिखर गई। जाट ने सभी को एक विशेष गतिविधि के लिए इकट्ठा किया।
चलो कुछ विदेशी कला बनाते हैं, उसने सुझाव दिया। दोस्तों ने कई घंटों तक रंग बिरंगे सामग्रियों को इकट्ठा किया और शानदार मूर्तियां बनाई जो अंधेरे में चमक रही थीं। हंसी और रचनात्मकता से भरा माहौल। जैसे ही उन्होंने अपनी कलाकृतियां पूरी की, जार्क ने Baby Sheru और बेबी चित्तू की ओर एक गर्म मुस्कान के साथ देखा। अब घर लौटने का समय है, उसने धीरे से कहा। Baby Sheru और बेबी चित्तू को उदासी और खुशी का मिला जुला अनुभव हो रहा था। क्या हम फिर कभी आ सकेंगे? Baby Sheru ने आशा से पूछा। जार्क ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, आप हमेशा ग्रह जोग पर स्वागत हैं। अंतरिक्ष यान में वापस चढ़ते समय Baby Sheru और बेबी चित्तू ने उत्सुकता से अपने पसंदीदा क्षणों की कहानियां साझा की। उनकी हंसी कैबिन में गूंज रही थी जब उन्होंने पृथ्वी की ओर उड़ान भरी। उनके दिलों में उत्साह भरा हुआ था। यह अब तक का सबसे अच्छा रोमांच है, बेबी चित्तू ने एक्सक्लेम किया और Baby Sheru ने खुशी से सिर हिलाया। जब वे अंततः अपने जंगल में उतरे तो ऊपर तारे चमक रहे थे और चांद अपने चारों ओर एक नरम प्रकाश डाल रहा था। Baby Sheru ने बेबी चित्तू की ओर मुड़कर कहा, हम कितने भाग्यशाली हैं कि हमारे पास एक दूसरे के साथ रोमांच है। उन्होंने एक वादा किया कि वे हमेशा खोज करेंगे और ब्रह्मांड के चमत्कारों के प्रति अपने दिलों को खोलकर रखेंगे, यह जानते हुए कि दोस्ती उनका सब।